शिवलिन की पूजा करते हैं और उनकी विपर बहुत सारी चीजे चढ़ाते हैं तो सबसे पहले हमको ये समझना है कि शिव रात्री क्यों करते हैं क्योंकि कोई भी बच्चा होता है उस बच्चे का चाहे 12 बजे रात्री को भी जनम हुआ हो लेकिन उसका मनाती हमेशा जनम दिन ही है जनम रात्री कभी नहीं मनाते लेकिन शिव की हमेशा हम शिव रात्री मनाते हैं उनके आगे रात्री शब्द क्यों जुड़ा हुआ है ये कभी आप लोगों ने सोचा है जो रात्री सबस उनके आगे जुड़ा है करमात्मा जब इस धरा पर आते हैं चारों तरफ अंधकार, दुख, अशांती, अज्यान की बागल जब चारों तरफ मड़रानी लगते हैं तब परमात्मा का इस धरा पर अवतार होता है ये जो रोज दिन रात्री होती इस रात्री की बात नहीं है कली खुरूपी अनहेरी रात्री जब परमात्मा इस धरा पर आते हैं तो कली खुरूपी अनहेरी रात्री जब हो जाती है चारों तरफ अंधकार हो जाता है तब परमात्मा इस धरा पर आते हैं इसलिए हम उनकी शिवरात्री मनाते हैं जब पर्मात्मा आते हैं और हमको ज्ञान देते हैं तब दिन होता है तब जाके सत्युगी दुनिया आती है इसलिए हम शिवरात्री मनाते हैं अब शिवरात्री हमें मनाना कैसे है अभी तक हम कैसे मनाते थे अब हमें मनाना कैसे है क्योंकि उसका आध्यात्मिक रहस से हमें पता नहीं है हम इस फूर रूप में तो मना रहे हैं लेकिन उसका वास्तों में अर्थ क्या है ये हमें उसको मालूम नहीं है तो भगवान ने कहा कुछ और हम कर रहे हैं कुछ बर्मात्मा जब इस धरा पर अतार लेते हैं उन्होंने हमें हमारे अंदर जितनी भी बुराईया हैं जिससे हमें दुख होता है वो हमारे उपर बर्मात्मा कहते हमारे उपर चढ़ा दो तो तुम्हारे सक्षी शुरात्त्री होगी क्योंकि शुक के उपर हम शुरात्त्री के दिल क्यों क्यों चढ़ाते हैं बेर, भतूर, बेलफत्त्री आदी ये बहुत सारी चीजे हम उनके उपर चढ़ाते हैं अब आप सोची यह चीजिजें, कभी और देवी देवता के उपर चढ़ाते हैं और देवी देवता के उपर अच्छे फल, सेव, संस्रे, अंगूर यह चढ़ाएंगे लेकिन शीव के उपर ध़तूरे का फल चढ़ाएंगे बेर चढ़ाएंगे वो आप कभी खाना प्रजंद करेंगे रतूरा आप कभी खाये हो तो शीजी के उपर उनको हम खिला रहे हैं लेकिल हमने कभी खाया नहीं है क्योंकि विश होता है तो परमात्मा ने यह सब चीजे चढ़ाने के लिए हमें नहीं कहा परमात्मा ने कहा जो हम उनको पर बेर चरहाते हैं सबसे पहनी बगवान्य का जो तुमारे उंदर एक दूसरी की प्रति बहर दिरोग की भावना है वो तुम मेरे उपर चरहा दो तो हमने क्या किया? बहर कु अपने उंदर ही रखा अर बेर उनके उपर चरहा दिया बगवान नी क्या मंगा हमसे? बेर जो हम आपस में लडते ही, दुखी ओते ही लड करके तो वो बगवान नी हमें माँगा तो हमें उनकी उपर बेर चढ़ाना है ना कि पेर उनकी उपर हम चढ़ाते धतूरा जो विश वाला फल होता है बगवान नी कहा दिए तुम्हारे अंदर विश है जैसे क्रोध है काम है ये विकार है विश की तरह है तो इन विश को तुम मेरी ऊपर चढ़ा दो तो हम ने क्यों किया किया क्रोध रूपी विश को अपने अंदर ही रखा और विश वाला फल ले करके उनकी उपर क्या किया चहा दिया परमात्मण के उपर आंच जणाते हैं तीन पत्ति की बेल पत्र जो ब्रह्मा विश्नौ शंकर ये तीन देव है ये तीनों दिलताय theय उपर गए तो योंकि ब्रह्मा की दोप्र इसठापना मिश्नू की दोप्रा पालना और शंकर की दोप्र विशर विनाश ये बलिहार गए बलिहार गए मतलब उन्होंने जैसे अपना काम उनसे लिया वैसे उन्होंने किया तो आज हम क्या करते हम तो कभी उनकी उपर बलिहारते नहीं है लेकिन तील पत्ती की बेल पत्तर उनकी उपर बलिहार देते हैं